हेलो दोस्तों, BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज एक बहुत बेहतरीन शेयर है, ऑलरेडी आपने थंबनेल में देख लिया होगा, GMM PFAUDLER। ओके, कुछ न्यूज़ आई थी, ओएफएस आया था, जिसकी वजह से उस शेयर ने काया पलट कर दी लोगों की। ओके, और लोग वहाँ पर बेच के निकल गए। तो एक तरीके का वहाँ पर फ्रॉड हुआ था या नहीं हुआ था वो कुछ नहीं पता, बट हाँ कुछ ना कुछ उस टाइम बल्क डील्स हुई थी जो कि शॉर्ट हुई थी, और उस वजह से क्या कहते हैं सेबी के पास वो अभी तक पेंडिंग में है। आई थिंक सेबी से भी कोई रिजल्ट अभी तक आया नहीं है, बट स्टिल अगर दो दिन में देखें तो दो दिन में लगभग लगभग ट्वेंटी परसेंट तक के रिटर्न्स उस, उस शेयर ने दे दिए। तो हाँ, आपको पता ही है जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो है GMM PFAUDLER। GMM PFAUDLER आपको पता ही है किस तरीके से भाग रहा था, वो सब कुछ हम जानेंगे। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। बट बिफोर दैट आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे channel BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR को सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और नीचे मैंने काफ़ी सारे वीडियोस बना रखे हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत सारे शेयर्स इन्फो एज से रिलेटेड मैंने वीडियो परसों कल के दिन ही बनाया था, परसों के दिन, और आपको बताया था कि बाय ऑन डिप्स पर खरीदते रहिए। और आज के दिन आप देखेंगे तो सात परसेंट की जंप लगाई है उसने और अच्छा खासा रिटर्न आपको देते हुए मिला यार। अगर आपने बाय ऑन डिप्स किया होगा तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ नजर आएगा। और इसके अलावा और भी वीडियो बनाई है तो उन सब वीडियो को देख लीजिएगा, आपके फ़ायदा ही होगा। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो जिस शेयर से रिलेटेड बातें कर रहे हैं तो वो है GMM PFAUDLER। GMM PFAUDLER आज के दिन देखिए पंद्रह परसेंट भागा है, कल के दिन पाँच परसेंट भागा था। और अगर हम देखें तो लगभग forty four one four point seven five rupees पर ये चल रहा है, चार चार सौ चौदह रुपये पे शेयर पहुंच गया है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये शेयर जिस तरीके से गिरा था तो लोग लॉस में आ गए थे अच्छे खासे, क्योंकि लोगों ने हाई उस पर खरीद रखे थे। ये शेयर छः हज़ार रुपये तक गया था और उसके बाद यहाँ पर गिरना शुरू हुआ। ओएफएस आया, ओके, थर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास, thirty four, thirty five hundred के आसपास आई थी, और फिर उसके बाद यहाँ पर गिरना शुरू हो गया। और अगर हम देखें फिफ्टी टू वीक लो की तो देखिए अठारह सत्रह और हाँ सिक्सटी नाइन हंड्रेड तक आया था, लगभग सात हज़ार रुपये तक बारह अगस्त को आया था और यहाँ से गिरना शुरू हो गया। तो आज के दिन में देखिए लगभग दो लाख चार हज़ार नौ सौ उनसठ ओके इतने शेयर उठाए गए हैं। इत, और अगर हम बात करें यहाँ कंपनी इंफॉर्मेशन की तो डिविडेंड भी दिया है, तो, तो अगर आपने लिया होगा तो आपको एक रुपये का डिविडेंड कल की डेट में या परसों की डेट में आपके अकाउंट में आया होगा। अगर हम यहाँ पर देखें तो कोई भी प्लेजिंग नहीं है, बट एक गलत काम कर दिया था इस शेयर ने, उसकी वजह से इसकी कायाकल्प होते हुए नजर आया था। अगर हम देखें यहाँ पर देखिए थ्री नाइन यहाँ पर लगभग लगभग इस लेवल पर ये शेयर आज के दिन में होता हुआ नजर आया था। अगर हम फाइव डेज का चार्ट पैटर्न देखें तो ये शेयर ये कंसोलिडेट ही यहाँ पर ही इसी इर्द गिर्द में घूम रहा था। फिर यहाँ पर देखिए फाइव परसेंट की जंप लगाई थी, और फिर अगर हम यहाँ पर देखें तो आज की डेट में ओके आज की डेट में फिर दोबारा इसने अच्छी खासी जंप लगा के लगभग शेयर पंद्रह परसेंट अप पे गया है। अच्छा खासा आपको यहाँ पर रिटर्न जिन, जिन्होंने भी शेयर ले रखे हैं उनको उनकी और जिन्होंने होल्ड कर रखा था तो उसे होल्ड का फ़ायदा कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि होगा, क्योंकि आगे आपको और भी बहुत सारी चीज़ें दिखाने वाला हूँ। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा तो आपको पता चलेगा कि आपने अगर सात हज़ार पे भी शेयर खरीद रखा है ना तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं होगी। इस तरीके की कुछ न्यूज़ है इससे रिलेटेड। तो यहाँ पर अगर हम देखें थ्री थ्री मंथ्स का, अगर सिक्स मंथ का भी चार्ट पैटर्न हम उठा के देखते हैं एक तरीके से, तो यहाँ पर देखिए शेयर यहाँ पर चल रहा था, यहाँ टॉप पे चल रहा था और किसी को मेरे ख्याल से ओएफएस की न्यूज़ आप मिल गई थी पहले, इंटरनली लीक हो गई थी, क्या हुआ था, और शेयर में शॉर्ट सेलिंग देखिए यहाँ पर शुरू हो गई थी। यहाँ पर देखिए लोगों ने पहले यहाँ पर शॉर्ट करना शुरू कर दिया था और फिर जैसे ही ओएफएस आया तो ओएफएस देखिए यहाँ पर आया था और उसके बाद शेयर थर्टी थ्री हंड्रेड पे गया था लगभग, और फिर उसके बाद अभी लगभग forty three hundred, forty four hundred, forty five hundred के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है। तो आपको बताना चाहता हूँ इसका अगर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी हम देखें, फाइव इयर्स का चार्ट पैटर्न यहाँ पर देख लेते हैं, तो काफ़ी बेहतरीन MAULTIBAGGER रिटर्न्स इस कंपनी ने दिए हैं। बट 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 यहाँ पर अभी भी सेबी का जो नॉर्म, जो सेबी ने इस, इस पे कार्रवाई कर रहा है वो अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, बट कुछ न्यूज़ है जिसकी वजह से ये भागा है। तो क्या न्यूज़ है, तो कल की डेट में आपने देखा होगा फाइव परसेंट इसने जंप मारी थी, जस्ट because क्योंकि इन्होंने जिसके लिए ओएफएस लाए थे, जिसका मनी कलेक्ट करने के लिए, ओके मनी रेस करने के लिए, तो वो मनी रेस करने का पीछे रीज़न क्या था, क्योंकि उनकी जो पेरेंट कंपनी थी, ओके उस उसे वो पूरी कंप्लीटली खरीदना चाहते थे। देखिए GM Pfaudler share jump five percent on acquiring majority stake in global business of Pfaudler group. मतलब फॉडलर ग्रुप जो इसकी एक कंपनी है, ओके, इसका जो पेरेंट कंपनी है आई थिंक, तो उसमें पूरा का पूरा स्टेक लेने के लिए ओके इन्होंने ओएफएस लाया था और ओएफएस तो लाया ही लाया, तो इस, और उस वजह से शेयर में काफ़ी गिरावट हुई। और उसी पिछले अगस्त से बात करें, आज फरवरी हो रहा है, तो लगभग लगभग छः महीने कंसोलिडेट पीरियड पे गया है ये शेयर। और सेबी अभी भी स्टिल सेबी इसमें आ, वो जो कार्रवाई चल रही है वो आई थिंक कंप्लीट हुई नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा इस पर भी हमें नज़र रखनी है। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो कंपनी ने वो जो ओ एफ एस लाया था two hundred seventy five million dollar के आसपास में उन्होंने majority of stakes I think उस कंपनी के खरीद लिए हैं। तो इस वजह से ये कंपनी यहाँ पर जंप करती हुई हमें साफ नज़र आ रही है। और अगर हम यहाँ पर देखें कुछ पैरामीटर, तो यहाँ पर देखिएगा स्मॉल कैप कंपनी है। पहली बात, स्मॉल कैप कंपनी में डिस्क्लेमर ऑलवेज देता हूँ कि भागती है तो भी तेज भागती है और गिरती है तो भी तेज गिरती है, जो कि आपके पास लाइव एग्जांपल इसमें हुआ भी है कि जब भागी थी तो इसमें एक हज़ार रुपये, दो हज़ार का शेयर था शायद, तो वो सात हज़ार रुपये तक गया था। और फिर जब गिरी थी, जब ओ एफ एस आया तो तैंतीस सौ रुपये पे आके ये ट्रेड करने लग गया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी आपके सामने दिखा देता हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं क्या मैक्सिमम चार्ट है, साठ रुपये का ये शेयर किस तरीके से पहले तो ऊपर तक गया, सात हज़ार रुपये तक गया, और फिर उसके बाद जो यहाँ डंप हुआ है ये शेयर, तो ये तैंतीस सौ रुपये तक आया है, बट स्टिल अब ये भागना शुरू किया है, लगभग फोर्टी फाइव हंड्रेड पे ट्रेड कर रहा है। और कंपनी का अगर सी ए जी आर की बात करें, ओके, तो लगभग इकतीस परसेंट का सी ए जी आर है, जो कि काफ़ी माइंड ब्लोइंग है। अगर हम यहाँ पर देखें क्वार्टरली रिजल्ट्स, तो कंपनी के रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे आए हैं। ओके, ऐसा नहीं है कि रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए हो। अगर यहाँ पर देखें सेल्स, तो सेल्स देखिए दो सौ दो करोड़ रुपए, जो कि सारे क्वार्टर में सबसे ज़्यादा है। एक्सपेंस तो कटे ही है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट लगभग तेईस करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट है, जो कि पहले सितंबर में सत्ताईस था, तेईस आया है। और जो कि हमें आगे अगर इन्होंने अब देखिए एक्वायर कर लिया है तो प्रॉफिट का रेशो नेक्स्ट जो अभी आएगा क्वार्टर का रिजल्ट, तो उसमें आपको बढ़ता हुआ ही नजर आएगा, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ स्टेक इनके पास ही है। अगर यहाँ पर देखें ईयरली बेसिस पे, तो यहाँ पर दो हज़ार उन्नीस में कहाँ पर सेल्स टू ज़ीरो टू थी, और आज की आज की डेट में अगर पिछले बारह महीने में देखें तो छः सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की सेल्स है। और यहाँ पर अगर नेट प्रॉफिट देखें तो नेट प्रॉफिट सभी सभी ईयर्स में सबसे ज़्यादा नेट प्रॉफिट इस बार हुआ है इक्यावन करोड़ रुपए का। तो इस चीज़ को नज़रअंदाज हम नहीं कर सकते। ओके, बेशक से कुछ भी हुआ हो इस कंपनी में, ओके, किस तरीके का भी फ्रॉड हुआ हो, तो देखिए वो सज़ा इसने पाली है। काफ़ी टाइम तक कंसोलिडेट हुआ है, बट स्टिल बिजनेस में कोई फ़र्क नहीं आया है। ओके, अभी भी सेबी में मामला है, तो अभी क्या रिजल्ट आएगा उस हिसाब से भी हमें देखना पड़ेगा। अगर रिजर्व्स की बात की जाए तो कंपनी के पास बेहतरीन रिजर्व्स है, थ्री सेवेंटी नाइन करोड़ रुपीज़ के रिजर्व्स है। बोरोइंग की बात की जाए तो कंपनी का सिक्सटी वन करोड़ रुपीज़ की नेग्लिजिबल कह सकते हैं कि यहाँ पर बोरोइंग है। इन्वेस्टमेंट वन करोड़ रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की बात की जाए तो 151 करोड़ रुपीस का यहाँ पर कैश इक्विवेलेंट है। एसेट की क्वालिटी बढ़ती जा रही है, मतलब पैसे में। अगर बात की जाए आर ओ सी ई तीस का आर ओ सी ई चल रहा है, जो कि सबसे बेहतरीन है। तीस का आर ओ सी ई का मतलब है अगर आप दस लाख रुपए लगा देते हैं ऐसी कंपनी में जिसका तीस परसेंट का आर ओ सी ई चल रहा है और आप बीस साल के लिए छोड़ देते हैं, सौ करोड़ रुपए बन जाते हैं। अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर्स ने ओ एफ एस के थ्रू यहाँ पर बेची थी, आपको पता ही है अपनी हिस्सेदारी, तो अभी वो ही fifty four point nine five percent की हिस्सेदारी है। फॉरेन इन्वेस्टर्स देखिए यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर्स ने खरीदते हुए नजर आए थे सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री, बल्कि इस क्वार्टर में पॉइंट जीरो टू परसेंट की हिस्सेदारी और बढ़ाई है। डी I S की बात करें तो डी I S ने भी यहाँ पर हिस्सेदारी अपनी बढ़ाई है, कितनी, लगभग लगभग वो ही पॉइंट फोर जीरो परसेंट की। अगर बात की जाए गवर्नमेंट की तो कोई हिस्सेदारी नहीं है। पब्लिक की तो पब्लिक के पास तीस परसेंट की हिस्सेदारी है, और अगर यहाँ पर बात की जाए तीस परसेंट में से भी तीन परसेंट की हिस्सेदारी इन दो लोगों के पास है, बाकी ट्वेंटी सेवन परसेंट की हिस्सेदारी, twenty seven point seven seven percent की हिस्सेदारी पब्लिक के पास है। तो देखिए यहाँ पर एफ I S ने ले रखा है, डी I S ने ले रखा है, पब्लिक के पास तो ऑलरेडी है ही है। और मुझे लगता है ये कि शेयर अभी भागना शुरू किया है तो अभी ये भागना दोबारा शुरू करेगा। बेशक से कितना भी लोग देखिए भूल ही जाते हैं, कोई भी कुछ भी हुआ हो, तो अपने जिन्होंने यहाँ पर ले रखा है, जिन्होंने सात हज़ार रुपये के लेवल पर ले रखा है, छः हज़ार रुपये के लेवल पर ले रखा है, फिफ्टी फाइव हंड्रेड के लेवल पर ले रखा है, क्योंकि मैंने भी हाई लेवल पर लिया था, मैंने अभी बेचा नहीं है और मुझे पता है कि ये शेयर कम बैक जरूर करेंगे ओके, मैं भी लॉस में हूँ आपकी सब सबकी तरह ही, बट मैं आ, लोगों ने निकाल दिया होगा, मैंने नहीं निकाला क्योंकि मुझे पता था कि कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छा है। ओके, कंपनी अपनी उसमें लीडिंग रोल निभाती है और काफ़ी अच्छा इसका शेयर है, तो ये कहीं ना कहीं हमें आज नहीं तो कल रिवॉर्ड देती हुई नज़र आएगी क्योंकि इनका बिजनेस भी अच्छा होता हुआ नज़र आ रहा है। तो और कंपनी ने जिस काम के लिए पैसे जुटाए थे वो सारे के सारे इन्हें मिल चुके हैं, कंपनी ने वो काम कर दिया है, एक्वायर कर लिया मेजोरिटी ऑफ स्टेक्स। तो इसलिए सारी चीज़ों को देखना पड़ता है, तो शायद बहुत जल्दी हमें वो लेवल आता हुआ नज़र आए। बट स्टिल डिस्क्लेमर वही है सेम कि अभी तक सेबी ने अभी भी इस पे कार्रवाई चल रही है, तो थोड़ा सा देख लीजिएगा उस चीज़ को भी। ओके, और कोई भी पोजीशन लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर पूछ लीजिएगा। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करिएगा। और नीचे डिस्क्रिप्शन में दो लिंक है, एक आपका एंजल ब्रोकिंग के साथ फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा, zero delivery charges, zero brokerage for thirty days, free margin trade funding for thirty days. Okay, ये सब चीज़ आपको मिल रहा है। एज वेल एज नीचे डिस्क्रिप्शन में एक और लिंक है, श्री राम जी का जन्मभूमि में अयोध्या में मंदिर बनने जा रहा है, उसमें कोई भी कंट्रीब्यूशन आप कर सकते हैं, डोनेट कर सकते हैं, दान दे सकते हैं। तो उस महत्वपूर्ण काम में, अपने पुण्य के काम में आप कुछ भी अपनी इच्छा अनुसार यहाँ पर डोनेट करके, मतलब यहाँ इस लिंक पे जाके आप दे सकते हैं। ये इनकी डायरेक्ट वेबसाइट है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कमेंट शेयर करिएगा और हमारे इस channel boss of Indian share बाजार को, जो आपका खुद का चैनल है, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हमें प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, ओके, लोगों तक फैलाइए ताकि उन्हें भी इस इन वीडियो से रिलेटेड न्यूज़ मिले। ओके, वो भी अच्छा खासा इन्वेस्ट कर सके, नॉलेज बढ़ा सके और हमारे इस चैनल को ग्रो होने में मदद हो। ओके, और लाइक कमेंट शेयर करेंगे तो आ, हमें और भी ज़्यादा प्रोत्साहन मिलेगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर और बाकी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। So thank you so much, God bless.